नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फोगाट गुरुजी के चैनल में स्वागत है। आज हम आपके लिए HTET के लेवल थ्री के संस्कृत के पेपर को लेकर आए हैं। यह पेपर 5 JANUARY 2019 को हुआ था। चलिए बात करते हैं। पहला प्रश्न है, भुंजानः इत्यस्मिन् पदे प्रत्यय अस्ति। तो भुंजानः इस पद में प्रत्यय कौन सा है? सानच प्रत्यय। क्रियायाम स्वातंत्र्येण विवक्षितो अर्थ स्यात् कर्ता स्यात्। संबंध विषय असंगतम कथ संबंध विषय असंगतम कथनम अस्ति। तो कौन सा है? पशुपाद समीप समीपी भाव संबंध, ये क्या है? असंगत है। इष्टवा इत्यस्मिन् पदे प्रकृति प्रत्ययोस्त है। इष्टवा इस पद में प्रकृति और प्रत्यय क्या है? यस धातु से कत्वा प्रत्यय। तो इसका ऑप्शन चार सही है। असंगत असंगतम कथनम चिन्वन्तु, असंगत कथन को चुने। तो असंगत कथन कौन सा है? जो ऑप्शन चार है वह असंगत है। क्यों असंगत है? क्योंकि महाभारत में अठारह पर्व है, यहाँ पे इक्कीस पर्व बताए गए हैं। रामायण महाभारतयो साम्य वैषम्य विषय असंगतम कथनम चिन्नुतु चिनतु। रामायण और महाभारत के साम्य और वैषम्य वैषम्य विषय में असंगत कथन को चुने। तो असंगत कथन कौन सा है? जो ऑप्शन सी है वह असंगत है। क्यों असंगत है? क्योंकि रामायण में एक नायक और महाभारत में अनेक नायक है। यहाँ पे इन्होंने उल्टा दिया हुआ है कि रामायण में अनेक नायक है और महाभारत में एक नायक है, ये असंगत है। एसु कथनेषु कलि एसु कथनेषु कालिदास ग्रंथ विषय काश्चित् सूचना प्रदत्ता, एतासु असंगतम किम अस्ति। इन कथनों में कुछ कालिदास के ग्रंथों के विषय में सूचना दी गई है, इनमें से कौन सी सूचना असंगत है? तो कौन सी सूचना असंगत है? जो ऑप्शन दो है यह असंगत है, क्योंकि महाकवि कालिदास ने तीन नाटकों की रचना की और यहाँ पे इन्होंने लिखा कि इन्होंने मालविका अग्निमित्र और अभिज्ञान शाकुंतलम तो दो ही नाटक लिखे, तो यह असंगत है। अगला प्रश्न देखते हैं हम। नम धातु से तव्यत इति अनेन किम पदम निष्पन्न भवति। नम धातु से तव्यत प्रत्यय लगने पर कौन सा पद निष्पन्न होता है यानी उत्पन्न होता है? तो क्या बनेगा? नतव्यम। ऑप्शन सी इसका सही रहेगा।
अधोलिखितेषु कत् प्रत्यान्तं पदम नास्ति। नीचे लिखे हुए पदों में कौन से पद में कत प्रत्यय नहीं है? तो किसमें नहीं है? तो घ्राण में भी है, घृत में भी है, शीर्ण में भी, इन तीनों में कत प्रत्यय है। जो कुसुमित है इसमें को कत प्रत्यय नहीं है। अधिवस्ति वैकुंठम हरि एतद् वाक्यम केन सूत्रेण सिद्ध्यति। यह जो वाक्य किस सूत्र से सिद्ध होगा? उप अनु अधि आंग वस धातु वस, उपांग वध्यांग वस, जो सूत्र है इससे सिद्ध होगा। तो इसका ऑप्शन बी सही रहेगा। निष्ठ निष्ठा संज्ञकौ प्रत्यौ सत, निष्ठा संज्ञक प्रत्यय हैं कत और कत्वतु, इसका ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। अनुस्वारस्य यही परसवर्ण सूत्रस्य उदाहरणं भवितुं शक्यते। अनुस्वारस्य यही परसवर्ण इस सूत्र का सुधारण हो सकता है, तो क्या हो सकता है इसका? अंचित, जो ऑप्शन चार इसका बिल्कुल सही है। बुध इत्यत्र कै प्रत्यय, तो बुध है, यहाँ पर कौन सा प्रत्यय है? तो यहाँ पे कै प्रत्यय है, तो इसका ऑप्शन चार जो डी है वो बिल्कुल सही है। कस्मिन पदे विसर्ग संधि नास्ति, किस पद में विसर्ग संधि नहीं है? तो किसमें नहीं है विसर्ग संधि? वृक्षे अस्मिन, और वृक्षे अस्मिन कौन सी संधि है? पररूप संधि। एतेषु किम सुमेलितम नास्ति, इनमें से क्या सुमेलित नहीं है? तो कादम्बरी बाणभट्ट ने लिखी है, बिल्कुल सही है। अवंतिका सुंदरी कथा दंडी ने लिखी है, और नल चंपू किसने लिखा? त्रिविक्रम भट्ट ने, और यहाँ उनका नाम दिया नहीं गा, तो यह संगत है। दस कुमार चरित किसने लिखा है? दंडी ने, ये भी सही है। एसु कथनेषु यत् सुमेलितम नास्ति तद अस्ति, इन कथनों में जो सुमिलित नहीं है वह कथन कौन सा है? आश्चर्यो गवाम, आश्चर्यो गवाम दोह अगोपिन कर्तृकर्मण्यो कृति, यह असंगत है। हरणम नयनम शयनम इति एतेषु पदेषु प्रत्यय अस्ति। हरणम नयनम शयनम, इन पर, इन शब्दों में कौन सा प्रत्यय है? लुट प्रत्यय। लुट को अनादेश होके हरणम और नयनम शयनम बनते हैं। निंदक इत्यत्र क्या प्रत्यय, तो निंदक में कौन सा प्रत्यय है? उणवल प्रत्यय है, तो इसका ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। मधुरया मधु बोधित माधवी मधु स्मृति समेत समेधित मेधया कस्य कवे ललित पद योजना वर्तते। जो यही है यो यह किस कवि की ललित पद योजना है? महाकवि माघस्य। ग्रीवा भंगाभिराम मुहुर अनुपतति सयंदने दत्त दत्त दृष्टि। इस श्लोक के अस्मिन किम छंद है? अस्ति इस श्लोक में कौन सा छंद है? सगद्रा। कौन सा छंद है? सगद्रा। सगद्रा। इसमें कौन सा छंद है? सगद्रा छंद है। तो इसका बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अपवर्गीय नहीं, ये छूट गया प्रश्न। यह मैं न स भय लागा कस्य छंद से गण व्यवस्था। यह मैं न स भय लाग है किस छंद की गण व्यवस्था है? शिखरणी की। अपवर्गे तृतीय इति कारक सूत्रस्य उदाहरणम् अस्ति। अपवर्गे तृतीय इस कारक सूत्र का उदाहरण है क्रोसेन अधीता पाणिनीय शिक्षा। ऑप्शन ए बिल्कुल इसका सही है। मृज मृज प्लस कत इति अस्य निष्पत्ति भवर वर्तते। मृज धातु के कत प्रत्यय होने पर किस शब्द की उत्पत्ति होगी? मृष्ट। तो क्या बना? मृज धातु के कत प्रत्यय लगने पड़ता है मृष्ट। ऑप्शन इसका बी बिल्कुल, इसका ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। एतेषु वाक्येषु कारक दृष्टया अनुचितम वाक्यम अस्ति। तो व-, इन वाक्यों में से कारक की दृष्टि से कौन सा वाक्य अनुचित है? शिशो क्रीडनकम रोचते। तो ये कारक की दृष्टि से गलत है, क्योंकि शिशो में पंचमी और षष्ठी विभक्ति और रुच धातु के योग में चतुर्थी विभक्ति आती है, तो ये अशुद्ध है। कस्मिन विकल्पे द्वंद्व समासो नास्ति। किस विकल्प में द्वंद्व समास नहीं है? तो किसमें द्वंद्व समास नहीं है? कल्याणी प्रिय में द्वंद्व समास नहीं है। भास नाटक चक्र विषय असंगतम कथनम अस्ति। भास के नाटक चक्र के विषय में असंगत कथन है। प्रति, प्रति, प्रतिज्ञा योगंधर प्रतिज्ञा योगंधर नारायण इस नाटक में चार अंक हैं, बिल्कुल सही है। स्वपन, स्वपन वासदत्ता के विषय में एक उक्ति प्रचलित है, धाको अ भून पावक, ये भी बिल्कुल सही है। धूत, दूत घटोत्कच इस ना, इस नाटक में एक अंक है, ये भी बिल्कुल सही है। बाल चरित नाटके भगवत रामस्य जन्मन आरंभ लंका दहन पर्यंत कथा निबंध, ये बिल्कुल गलत है। अगला प्रश्न देखते हैं। मातुर्नीलियते कृष्ण वाक्यम एतद् कस्य सूत्रस्य उदाहरणम् अस्ति। मातुर नी-, नीलियते कृष्ण, यह वाक्य किस कारक सूत्र का उदाहरण है? अंतर्धौ येन दर्शनम इच्छति, अंतर्धौ येन दर्शनम इच्छति, तो इसका ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। कस्मिन पदे यण संधि वर्तते, किस पद में यण संधि है? तो किसमें है?
लाकृति में कौन संधि है? यण संधि। तो ऑप्शन इसका डी बिल्कुल सही है। शिष्य इत्यत्र प्रत्यय अस्ति, तो शिष्य में कौन सा प्रत्यय है? क्वैप प्रत्यय। यह प्रश्न भी बार बार रिपीट हो चुका है, पिछली बार के भी एसटेट के प्रश्न में आया था। समास संदर्भे असंगतम कथनम चिन्वन्तु। समास के संदर्भ में असंगत कथन को चुने। तो असंगत कथन कौन सा है? पंचानाम पत्राणाम समारह पंचपात्रम। तो ये असंगत है क्योंकि यहाँ पे पत्राणाम समारह लिखा हुआ और यहाँ पे पंचपात्र लिखा हुआ है, तो ये शुद्ध हुआ क्या बनेगा? पंचानाम पा, पात्राणाम समारोह होता है तो पंचपात्र बनता है, वरना गलत है। तो इसका ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। डो क्रिया धातु लोट लकारस्य उत्तम पुरुष से एक वचने किम रूप स्यात्। डुए क्रिया धातु के लोट लकार के उत्तम पुरुष के एक वचन में रूप क्या बनेगा? करवाणी। तो इसका बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अशुद्ध वाक्यम चिन्वन्तु। तो अशुद्ध वाक्यम चिन्वन्तु, अशुद्ध वाक्य कौन सा है? व्याध चर्मणाय द्वीपिन हंति, ये अशुद्ध वाक्य है। हिरण हिरण्यमयेन पात्रे सत्यस्या पिहितम मुखम मंत्रम कस्य उपनिषदि प्राप्यते। तो किसमें मिलता है यह? ईशावास्य उपनिषदि। तो इसका ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। सुभग श्लील अवगाह पाटल संसर्ग सुरभिवनवाता। तो श्लोके अस्मिन् कस्य अलंकारस्य चित्रणं वर्तते। इस श्लोक में कौन किस अलंकार का चित्रण हुआ है? स्वभावोक्ति। तो इसका ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। उपकुर्वन्ति तम संतम येन अंग द्वारेण जातुम किंचित हार आदि हार आदि वद अलंकारास्ते अनुप्रास्य उपमादय अलंकार विषय एतत् कस्य कथनम। तो अलंकार के विषय में यह जो कथन है किसका है? ममटस्य ममट का। तो इसका ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। विनिश्चयतासु विनिश्चय विनिश्चयतयासु अस्मिन् पदे क्या संधि? तो इसमें कौन सी संधि है? यण संधि। क्या बनेगा संधि विच्छेद? विनिश्यति प्लस आसु, विनिश्यति प्लस आसु, यण संधि। अनाध्राताम पुष्पम किसले मलूनम कर रूही पंक्तौ किम छंद। तो इसमें कौन सा छंद है? शिखरणी छंद है। अपयेषु तड़ागेषु बहुतर मुदकम भवति कस्य उक्ति किसकी उक्ति है? शूद्रकस्य। किस नाटक में इसकी उक्ति? मृच्छकटिकम। और मृच्छकटिकम क्या है? प्रकरण ग्रंथ है।
रक्ष ऊह आगम लघु संदेश, रक्ष ऊह आगम लघु संदेहा प्रयोजनम व्याकरण शास्त्रस्य एतानि पंच प्रयोजनानि केन उक्तम? किसने कही है व्याकरण के पांच प्रयोजन? महाभाष्यकार पतंजलि ने। महाभाष्य किसने लिखा? पतंजलि ने। अगला प्रश्न देखते हैं। द्वासुपर्णा सयुज सखाया कस्माद उपनिषद उद्धृत है। तो किस उपनिषद से उद्धृत है ये? मुंडको उपनिषद से। और सत्यमेव जयते भी किससे है? मुंडको उपनिषद से। वेदांगेशु काल विधायक वेदांग अस्ति। वेदांगों में काल का विधान करने वाला वेदांग कौन सा है? ज्योतिष। और कौन है इसके आचार्य? लध्वाचार्य। भगवत भगवत इति शब्द से भगवत एतद रूपम कुत्र न भविष्यति। भगवत शब्द का भगवत रूप कहाँ पर नहीं होगा? द्वितीय बहुवचन में होगा, पंचमी एक वचन में भी होगा, षष्ठी एक वचन में भी होगा, चतुर्थी एक वचन में नहीं होगा। चतुर्थी एक वचन में क्या बनेगा? भगवते। असंगत विकल्पम अस्ति। असंगत विकल्प कौन सा है? कादम्बरी बाणभट्ट ने बिल्कुल सही है, नागानंद हर्षवर्धन ने बिल्कुल सही है, वासवदत्ता सुबंधु ये बिल्कुल सही। शिवराज विजय अंबिकादत्त व्यास ने लिखी और यहाँ पे इन्होंने अंबिकादत्त भट्टाचार्य लिखा, तो ये वाक्य बिल्कुल गलत हो जाता है क्योंकि शिवराज विजय अंबिकादत्त व्यास की है। अस्माकं देशे खालिस्तान समस्या सन्ति, अत्र रिक्तस्थाने उचित पदम स्यात्। तो क्या आएगा इसका? कहा। तो इसका जो समस्या बहुवचन है तो का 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 के कहा, तो ऑप्शन जो बी है इसका बिल्कुल सही है। रेवतक पर्वत रेव रेवतक पर्वत कश्याम कृतो चित्रितम अस्ति। रेवतक पर्वत के के बारे में किस ग्रंथ में कहा गया है? शिशुपाल वध ग्रंथ में। किसने लिखा शिशुपाल ने? माघ में, माघ ने। वज्रंती ते मूढ़ धिय प्राभवम भवंती माया विसु ये न माइन सूक्ति कस्मात् ग्रंथात् उद्धृता अस्ति। जो यह उक्ति किस ग्रंथ से उद्धृत है? किरातार्जुन से। किसने लिखी है? भारवी ने। अगला प्रश्न, अर्थे सत्य अर्थे भिन्नानां वर्णानां सा पुनः श्रुति कस्य अलंकार से लक्षणम एतत्। यह किस अलंकार का लक्षण है? यमक का। गजेंद्र उच्चै सवरेण गायति अत्र अव्यय पदम अस्ति। तो अव्यय पद कौन सा है इसमें? उच्चै।
अगला प्रश्न देखते हैं हम। उरुक्रम कस्य देवस्य उपाधि वर्तते? उरुक्रम किस देवता की उपाधि है? विष्णु की। कर्तृ इति ऋकारांत पदस्य सप्तमी विभक्ति एकवचन रूपे किम स्यात्? ऋकारांत कर्तृ शब्द की सप्तमी विभक्ति एकवचन रूप में क्या बनेगा? कर्तरी, जो ऑप्शन ए है इसका बिल्कुल सही है। भवितव्यानाम द्वाराणि भवन्ति सर्वत्र इयं सूक्ति कुत्र प्राप्यते? यह सूक्ति कहाँ पर प्राप्त होती है? अभिज्ञान शाकुंतले। किसने लिखी है? महाकवि कालिदास ने। अगला प्रश्न देखते हैं। त्यजत जाग्रत छिदत पदेशु प्रत्यय अस्ति, तो इनमें प्रत्यय कौन सा है? स्त्री प्रत्यय। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है। एल अधोलिखितेषु असंगत विकल्पम अस्ति। अधोलिखितेषु नीचे लिखे हुए में असंगत विकल्प क्या है? श्रमिकः कार्यम कृतवन्तः, और यहाँ पे क्या लिखा हुआ है? श्रमिकेण। तो यहाँ जो श्रमिक है, श्रमिका है बहुवचन, और इन्होंने यहाँ पे श्रमिकेण एक वचन ले दिया, तो ये जो परिवर्तन है कर्तृवाच्य से कर्मवाच्य ये अशुद्ध हो जाता है। तो इसका ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। अधिकारिन इति अस्य शब्दस्य तृतीय एकवचनम, तृतीय एकवचने किम रूप स्यात्? तो अधिकारिन शब्द का तृतीय विभक्ति एकवचन रूप क्या बनेगा? अधिकारिणा। तो ऑप्शन इसका बी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखते हैं। न नो न नो नुनो नुनो नो नाना नाना नना ननु नुनो नुनो नुनु ननो नानेना नुनु नुन नुत ऐसा श्लोक कस्मात् उद्धृत है? तो यह श्लोक कहाँ से उद्धृत हुआ है? किरातार्जुनम से। किसने लिखा है? महाकवि भारवी ने। स वाग वज्रो यजमान, स वाक वज्रो यजमानम हिनस हिनस्ति यथेन्द्र शत्रु सवर सवरतो अपराधात एष उक्ति कस्मात् शिक्षा ग्रंथ ग्रंथा संबंध अस्ति। तो किस ग्रंथ से संबंधित है यह? पाणिनीय शिक्षा से। अगला प्रश्न देखते हैं हम। त्रिशब्दस्य स्त्रीलिंगे द्वितीया बहुवचने रूप भवति। तृतीया शब्द का, त्रि शब्द का स्त्रीलिंग में द्वितीय बहुवचन का रूप क्या बनेगा? तीसरा। तो ऑप्शन जो चार है इसका बिल्कुल सही है। वृद्ध प्लस झर अस्य संधि युक्त पदम भविष्यति, तो क्या बनेगा इसका? वृद्ध झर। ऑप्शन सी बिल्कुल इसका सही है। शृणे शृणु अपि शशि भूयो भूयो अपि वर्धते नित्यम विरम प्रसिद्ध सुंदरी यौनम यौवनम निवर्ती निर्वर्ती यातुम तु श्लोक अस्मिन को अलंकार है? तो कौन सा अलंकार है इसमें? व्यक्तिरेक है। अशुद्ध वाक्यम चिन्वन्तु, अशुद्ध वाक्य को चुनो। आगतेषु विप्रेषु दक्षिणायम दक्षिणायम यच्छत, ये अशुद्ध वाक्य है। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। आपको यह वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और जिन्होंने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।